हेलो एवरीवन, जैसा कि आपको पता ही है कि आज जो है रक्षाबंधन का त्यौहार है, जो कि भाई बहन के प्यारे से रिश्ते का प्रतीक होता है। तो आ, मेरी ओर से आप सभी व्यूअर्स के लिए रक्षाबंधन की बहुत ढेर सारी शुभकामनाएँ। और इसी के साथ हम स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। और जैसा कि आपको पता ही है कि जो हमारी सीरीज़ चल रही है वो चल रही है मध्य प्रदेश में कंडक्ट हुई परीक्षा varg 2 के पेपर एनालिसिस की। तो आज हम एनालिसिस करने वाले हैं सेवेंथ ऑफ मार्च का पेपर, जो कि सेकंड शिफ्ट का पेपर है। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की इस क्लास को। आप हैं ImpClasses के साथ। तो जैसा कि आपको पता ही है, ये जो क्लास है यानी पेपर एनालिसिस है, ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है किसी भी टीईटी एग्ज़ाम्स के लिए, या मुख्य रूप से ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होगा varg 3 के कैंडिडेट्स के लिए। तो varg 3 के कैंडिडेट्स इसको बहुत अच्छी तरीके से एनालाइज करें और पीईबी का लेवल जान लें कि किस तरीके के क्वेश्चंस जो हैं वो पीईबी के द्वारा कंडक्ट किए जाते हैं। तो जो पहला क्वेश्चन दिया हुआ है वो कुछ इस तरीके से है। अल्बर्ट बंडूरा व्यक्तित्व के किस परिप्रेक्ष्य के प्रस्तावक थे? तो ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर आप देख ही पा रहे होंगे। और जैसा कि आपको पता ही चल गया होगा अभी तक, मेरी जो आपसे रिक्वेस्ट रहेगी वो ये रहेगी कि आप मेरे आंसर बताने से पहले आप अपना आंसर टिक कर लें, और उसके बाद जो है जब मैं आंसर बता दूं आपको तो आप अपना एनालिसिस ज़रूर करें कि आपके कितने क्वेश्चंस जो हैं आपने ठीक किए हैं। तो इससे आपका लेवल जो है आप पता कर पाएंगे कि आप किस लेवल तक तैयार हो चुके हैं अपने एग्ज़ाम के लिए। ठीक है, तो जो इसका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सामाजिक sangyanatmak, यानी कि इसका जो हो जाएगा वो 4 नंबर का ऑप्शन ठीक हो जाएगा। दोस्तों बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। सेकंड नंबर पे जो क्वेश्चन दिया हुआ था वो कुछ इस तरीके से था, विभिन्न मानव समूहों के बीच देखे जाने वाले अंतर सामान्यतः ब्लैंक दिया हुआ था होते हैं। तो ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर आप देख ही पा रहे होंगे, आप अपना आंसर टिक कर लीजिए। और अगर आपको स्पीड तेज़ लग रही है तो आप वीडियो को पॉज करके ऑप्शन को अच्छी तरीके से देखकर एनालिसिस कर कर उसके बाद अपना आंसर टिक ज़रूर करें। किसी पेपर या आ, मन में अपना आंसर याद कर लें, उसके बाद अपना आ, स्कोर जो है वो भी आप अपना आ, जो है हमसे शेयर कर सकते हैं कमेंट के माध्यम से। तो जो इसका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सांस्कृतिक, यानी कि इसका सेकंड नंबर का ऑप्शन ठीक हो जाएगा।
और अगला क्वेश्चन जो था वो कुछ इस तरीके से दिया हुआ था, समावेशी शिक्षा की सफलता सबसे महत्वपूर्ण रूप से इस पर निर्भर करती है। ऑप्शन आपके सामने ही है, आप अपना आंसर टिक कर सकते हैं। और इसका जो ठीक आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा शिक्षकों के बीच अतिरिक्त बदलाव, यानी कि इसका फोर नंबर का ऑप्शन ठीक हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। कोहलबर्ग के सिद्धांत से ये क्वेश्चन दिया हुआ है। कोहलबर्ग और उनके सहयोगी का मानना है कि नैतिक विकास में, फिर से ब्लैंक दिया हुआ था, अवस्थाओं को तीन प्रमुख स्तरों में विभाजित किया गया है। तो ब्लैंक में कुछ ऑप्शन आपके सामने ही दिख रहे होंगे, इस तरीके से ऑप्शन दिए हुए थे, इन्हीं में से कुछ आना है ब्लैंक में, दो, छः, नौ या फिर चार। अपना आंसर जो है वो आप टिक कर सकते हैं। तो इसका जो ठीक आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सिक्स, यानी कि छः, जो कि किसमें दिया हुआ है, सेकंड नंबर के ऑप्शन में दिया हुआ है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन जो था फिफ्थ नंबर के क्वेश्चन में पूछा गया था, विकास कभी नहीं रुकता, यह कथन निम्न सिद्धांत पर जोर देता है। ऑप्शन जो थे आपकी स्क्रीन पर हैं, आप देख ही पा रहे होंगे। आंसर आप अपना, आप अपना टिक कर लीजिए और लिख लीजिए आंसर को। और जो इसका ठीक आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा निरंतरता, यानी कि इसका फोर नंबर का ऑप्शन जो हो जाएगा वो ठीक हो जाएगा। आगे जो क्वेश्चन दिया हुआ था, काफ़ी बड़ा सा क्वेश्चन दिख रहा है ये, इसको मैं छोटा कर दे रहा हूँ ताकि आप अच्छे से देख पाएँ इसको। बहुत ही ज़्यादा बड़ा क्वेश्चन है, चलो इसको पढ़ दे रहा हूँ, आप वीडियो पॉज करके देख लेना। कार, एक सेकेंड, यहाँ तो नहीं है, चलिए यहीं से स्टार्ट है ये। कार संगीत सीखना या कविता या गणितीय तालिका आदि को याद रखने के लिए कई बार अभ्यास और विभिन्न कार्यों तथा संचालनों के पुनरावृ-, पुनरावृत्ति की आवश्यकता होती है। कंडीशनल क्वेश्चन है ये। तो मानव अधिगम के इन मामलों में मस्तिष्क में संबंध मजबूत या कमज़ोर होते हैं। यह थॉर्नडाइक के अधिगम का कौन सा नियम है, है ना। तो थॉर्नडाइक के सिद्धांत से ये जो था वो क्वेश्चन था और कंडीशनल क्वेश्चन है ये, इसको आप अच्छे से पढ़ लीजिए और ऑप्शन जो है वो आपकी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे आप। तो आंसर आप अपना टिक कर सकते हैं।
और जो इसका ठीक आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अभ्यास का नियम, यानी कि इसका फर्स्ट ऑप्शन ही क्या था, ठीक था। आगे जो क्वेश्चन दिया हुआ था वो था शैक्षिक मार्गदर्शन का कार्य है। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर आप देख ही पा रहे होंगे, तो आप अपना आंसर टिक कर लीजिए। और जो इसका ठीक आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा शिक्षा का सर्वोत्तम लाभ देना, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन ही इसका भी ठीक था। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, जो कि कह रहा था विद्यार्थी के बीच विविधता का अध्ययन करने का सबसे अच्छा तरीका ब्लैंक दिया हुआ था, विधि है। तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये, आप अपना आंसर टिक कर लीजिए। और जो इसका ठीक आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अवलोकन, यानी कि थर्ड नंबर का ऑप्शन इसका ठीक हो जाएगा। अगला ऑप्शन जो था वो सॉरी यानी अगला क्वेश्चन जो था वो इस तरीके से दिया हुआ था, सिफेलोकॉडल का अर्थ है। ठीक है, तो ये विकास का सिद्धांत है, है ना। सिफेलोकोडल जो होता है वो विकास का सिद्धांत होता है कि किस तरीके से मतलब कहाँ से लेकर कहाँ तक जो है विकास किस डायरेक्शन में होता है, तो उसी से संबंधित ये क्वेश्चन है। तो आप अपने आंसर जो है वो टिक कर सकते हैं। जो ठीक आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा इसका सिर से पैर की ओर, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन ही इसका ठीक था। और जो अगला क्वेश्चन जो था वो कुछ इस तरीके से दिया हुआ था, किसका सिद्धांत संस्कृति पर केंद्रित करता है जिसमें एक बच्चा बड़ा होता है। ठीक है, तो ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर ही है, आंसर आप अपना टिक कर सकते हैं। और जो इसका ठीक आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा वाइगोत्स्की, यानी कि सी ऑप्शन जो था इसका ठीक था। आगे जो क्वेश्चन दिया हुआ था वो कुछ इस तरीके से था, एक बच्चा केवल तभी खड़ा होता है जब शिक्षक कमरे में प्रवेश करता है, ना कि जब कोई छात्र या कोई अन्य वयस्क प्रवेश करता है। अधिगम का कौन सा सिद्धांत इस व्यवहार की व्याख्या करता है? तो आप इसको अच्छे से देख लीजिएगा और मैं इसको छोटा कर दे रहा हूँ। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर ही है, तो आप अपना आंसर जो है वो टिक कर लीजिए। और जो इसका ठीक आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा उद्दीपक विभेदीकरण, यानी कि इसका फर्स्ट ऑप्शन ही इसका भी ठीक था।
अगला जो क्वेश्चन था वो इस तरीके से दिया हुआ था, एक बुद्धि परीक्षण क्या होगा जो सभी संस्कृतियों के सामान्य अनुभवों से संबंधित है? ऑप्शन आप देख ही पा रहे होंगे अपनी स्क्रीन पर, तो टिक कर लीजिए अपना सही ऑप्शन और इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा संस्कृति निष्पक्ष परीक्षण, यानी कि इसका जो हो जाएगा वो हो जाएगा फोर्थ नंबर का ऑप्शन ठीक। तो अगला क्वेश्चन जो था वो इस तरीके से दिया हुआ है, कहाँ गया, हाँ, एक बुद्धि परीक्षण में सामान्य जानकारी के ज्ञान का मूल्यांकन किस प्रकार के प्रश्न करते हैं? ऑप्शन आप देख ही पा रहे होंगे, टिक कर लीजिए अपना आंसर और पेपर पर लिख लीजिए। और इसका जो ठीक आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सूचना, यानी कि इसका सेकंड ऑप्शन ठीक था, इन्फॉर्मेशन इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन जो था वो कुछ इस तरीके से दिया हुआ था, सबसे वास्तविक मानसिक स्वास्थ्य समस्याएँ क्या हैं? तो इनके ऑप्शन आप देख ही पा रहे होंगे अपनी स्क्रीन पर। छोटा कर दे रहा हूँ मैं इसको। हम्म, तो आप जो है अपना आंसर टिक कर लीजिए अच्छे से और जो इसका ठीक आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मानसिक स्वास्थ्य समस्याएँ हमारे सोचने, महसूस करने और व्यवहार करने के तरीके तरीके को प्रभावित करती हैं, यानी कि इसका कौन से ऑप्शन में दिया हुआ है, ये थर्ड ऑप्शन में दिया हुआ है। तो आप इसी को जो है ठीक आंसर मानेंगे। और ये जो है हमारा सबसे बड़ा ऑप्शन था और हमने पहले भी डिस्कस किया हुआ है कि पीईबी में इस तरीके से जो कंडीशनल क्वेश्चन आते हैं उसमें जो ऑप्शन सबसे बड़ा होता है सामान्यतः उसमें वही ठीक होता है। तो ये आपके लिए कुछ हिंट हो जाएगी। तो अगला क्वेश्चन जो दिया हुआ था वो कुछ इस तरीके से दिया हुआ था कि क्रिकेट के खेल के दौरान किस प्रकार की बुद्धिमत्ता के उपयोग के किए जाने की संभावना है। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर ही है, टिक कर लीजिए आप।
और जो इसका ठीक आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा शारीरिक गति संवेदी बुद्धिमत्ता, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन ही इसका भी ठीक था। देखिए दोस्तों, इस वाले इस वाले पेपर में जो है वो ए ऑप्शन आपको ज़्यादातर ठीक मिल रहे होंगे, है ना। मैंने नोटिस किया है इसको, फर्स्ट ऑप्शन इसमें सभी मतलब ज़्यादातर जो है वो फर्स्ट ऑप्शन ही ठीक हो रहा है। तो ऐसे में आपको टेंशन नहीं लेनी है कि आपको लगे कि आप ए ए ऑप्शन ही लगा रहे हैं, है ना। तो ऐसा भी हो सकता है कि कई पेपर्स में ए एक ही ऑप्शन जो है वो बार बार दे देता है एग्ज़ामिनर थोड़ा सा घुमाने के लिए, ताकि कैंडिडेट्स जो हैं वो थोड़ा सा परेशान हो। तो आपको टेंशन नहीं लेनी है, है ना। अगर एक ऑप्शन आपको लही, सही लग रहा है तो आपको ज़रूर उसको टिक करना ही है, कॉन्फिडेंस रखना है खुद के ऊपर, ठीक है। अगला क्वेश्चन जो था वो कुछ इस तरीके से दिया हुआ था, रचनात्मक आंकलन के अलावा एक अन्य प्रकार का आंकलन जो निर्देशात्मक सामग्रियों की पर्याप्तता के बारे में अंतर्दृष्टि प्रदान करता है। ऑप्शन आपके स्क्रीन पर ही है, टिक कर लीजिए आप। और क्वेश्चन को मैं छोटा कर दे रहा हूँ ताकि आप ठीक तरीके से देख पाएँ क्वेश्चन को। और ऑप्शन आपने टिक कर लिया होगा अपना ठीक आंसर। तो जो इसका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अंतरिम आकलन, यानी कि इसका सेकंड ऑप्शन जो था वो ठीक था। अगला क्वेश्चन जो था वो कुछ इस तरीके से दिया हुआ था, समीपस्थ विकास का क्षेत्र संदर्भित करता है। ऑप्शन आप देख ही पा रहे होंगे। इसमें से जो आप अपना आंसर टिक कर लीजिए और इसका ठीक आंसर जो था वो था शिक्षार्थी सहायता के साथ या उसके बिना क्या कर सकते हैं। सबसे बड़ा ऑप्शन अगेन, और वो ही ठीक है। अगला क्वेश्चन जो था वो इस तरीके से था, शिक्षा शास्त्र ब्लैंक दिया हुआ था का अध्ययन है, है ना। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और ये तो आपसे बन ही गया होगा। टिक कर लीजिए आप अपना आंसर, और जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा शिक्षण विधि, यानी कि टीचिंग मेथड्स। आगे जो क्वेश्चन था वो कुछ इस तरीके से दिया हुआ है, पहेलियों को हल करना बहुत पसंद है क्योंकि उसे पहेली को सुलझाना आनंददायक और रोमांचक लगता है। यह ब्लैंक दिया हुआ है, प्रेरणा का एक उदाहरण है। ठीक है, अब ये हैरी को हर दिन जो था वो इसके पहले था, है ना, तो कंडीशन तो आप आ, समझ ही गए होंगे। तो ऑप्शन आपके स्क्रीन पर ही है, आप जो है वो टिक कर लीजिए। और जो इसका ठीक आंसर हो जाएगा, यानी कि सही ऑप्शन जो था वो इसका था फर्स्ट ऑप्शन, यानी कि अंतर्भूत, यानी ए ऑप्शन ही इसका ठीक हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, जो कि था कुछ इस तरीके से, कौन तर्क देता है कि किसी की मध्यस्थता अधिक सुविज्ञ अधिगम में महत्वपूर्ण है। ठीक है, तो क्वेश्चन आपके सामने है और ऑप्शन भी टिक कर लीजिए आप अपने ऑप्शंस को। और जो सही आंसर होगा इसका वो हो जाएगा फोर ऑप्शन, यानी कि वाइगोत्स्की। अगला क्वेश्चन जो है वो कुछ इस तरीके से दिया हुआ था, तरल और ठोस बुद्धिमत्ता के विचार का प्रस्ताव किसने रखा। यानी सीधा सीधा पूछ लिया है कि तरल और ठोस बुद्धिमत्ता के बारे में किसके द्वारा बताया गया है। तो ऑप्शन आपके सामने ही है, आप बता सकते हैं। और जो इसका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कैटल, यानी कैटल के द्वारा क्या किया, किया गया था, तरल और ठोस बुद्धि का सिद्धांत दिया हुआ है। ठीक है, और हमारा अगला क्वेश्चन जो है वो कुछ इस तरीके से दिया हुआ है, किशोर अवस्था का अर्थ है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये, काम करना, बढ़ना, खेलना या अध्ययन करना। तो आपसे ये क्वेश्चन तो बन ही जाना चाहिए, आप अपना ऑप्शन जो है वो टिक कर सकते हैं। और जो इसका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बढ़ना, यानी कि टू ग्रो, है ना। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये। तो किशोर अवस्था का अर्थ जो है वो पूछ लिया गया है। अगला जो क्वेश्चन है वो कैंसिल किया हुआ है, यानी कि कैंसिल लिखा हुआ है, यानी कि इस क्वेश्चन में थोड़ी सी आ, क्या हो जाएगी गलती थी जो कि कैंसिल किया गया है पीईबी के द्वारा, लेकिन फिर भी अपन लोग इसको देख ले रहे हैं कि इन्होंने क्या इसका ऑप्शन ठीक माना है। दुनिया की मूल श्रेणियों और गुणों के बारे में विश्वास ब्लैंक दिया हुआ था है, और जो इसका ठीक ऑप्शन दिया हुआ था वो था सत्तामूलक विश्वास, यानी कि इसका थर्ड ऑप्शन जो था वो ठीक था, बताया गया था। अब इसमें कुछ ना कुछ गड़बड़ी होगी तभी इसको जो है वो कैंसिल किया गया है। और हमारा अगला क्वेश्चन जो दिया हुआ था वो कुछ इस तरीके से था, संगोष्ठी यानी कि सिंपोजियम एक प्रकार की ब्लैंक है, है ना। आगे ऑप्शन इस तरीके से दिए हुए थे, आपने अपना आंसर जो है वो टिक कर लिया होगा और जो इसका ठीक आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा विचार विमर्श विधि, यानी कि थर्ड ऑप्शन इसका ठीक आंसर था। अगला क्वेश्चन जो था वो इस तरीके से दिया हुआ था, वाइगोत्स्की के अनुसार sangyanatmak vikas के लिए प्रमुख जोर है। ऑप्शन आप देख ही पा रहे होंगे स्क्रीन पर। आंसर आप अपना टिक कर लीजिए पहले ही, और जो ठीक आंसर है वो मैं बता दे रहा हूँ आपको। सामाजिक परिस्थिति जो था इसका सही आंसर था। पहले भी डिस्कस किया हुआ है कि जहाँ भी सामाजिक, अ, शब्द आपको मिले या फिर समाज से रिलेटेड, अ, कुछ भी होता है तो वो किससे संबंधित होता है, हमेशा वाइगोत्स्की के सिद्धांत से ही क्या होता है वो संबंधित होता है। तो ये आपके लिए एक छोटी सी हिंट हो जाएगी। अगला क्वेश्चन जो दिया हुआ है वो कुछ इस तरीके से दिया हुआ है, वैज्ञानिक जांच का उद्देश्य छात्रों को निम्न अवसर प्रदान करता है, सॉरी करना है लिखा हुआ है, है ना। तो आप ऑप्शन जो है वो देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर, और सही आंसर आप अपना टिक कर लीजिए। और जो इसमें आंसर ठीक था वो था फोर नंबर का ऑप्शन, यानी कि ऊपर के तीनों ही ऑप्शन इसके ठीक थे, जैसे कि केवल sangyanatmak प्रक्रियाओं, केवल अवधारणाओं का उपयोग करने के लिए और केवल समस्याओं को हल करने के लिए, यानी कि इसमें तीनों ही ऑप्शन सही होंगे। इसीलिए इसका क्या है, अ, फोर नंबर का ऑप्शन, यानी कि उपरोक्त सभी जो हो जाएगा वो ठीक हो जाएगा। और ये क्वेश्चन तो आपसे बन ही जाएगा, काफ़ी इजी क्वेश्चन है। डिस्ग्राफिया से पीड़ित बच्चे को निम्न होती है, मतलब डिस्ग्राफिया जो है वो एक तरीके का विकार है, आप जानते ही होंगे। और इसमें क्या होता है वो, अ, आप अगर जानते हैं तो आपने ठीक ऑप्शन इसका चूज़ कर ही लिया होगा अभी तक। और जो इसका सही आंसर हो जाएगा, जिस जिसने अभी, अ, इसका फोर नंबर का ऑप्शन चूज़ किया था उन्होंने आप बिल्कुल सही ऑप्शन जो है वो टिक किया हुआ था, तो यानी कि इसका फोर नंबर का ऑप्शन ठीक हो जाएगा, लिखने में कठिनाई। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगले क्वेश्चन में दिया हुआ था प्रयोजना, यानी कि परियोजना भी इसी को बोल देते हैं, विधि द्वारा अधिगम तकनीकी रूप से कहलाता है। क्या कहलाता है तकनीकी रूप से, यानी टेक्निकल रूप से। अ, ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर ही है, आप देख ही पा रहे होंगे, और ऑप्शन आप अपने टिक कर लीजिए। और जो इसका ठीक आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा प्रासंगिक अधिगम।
इंसिडेंटल लर्निंग इसको इंग्लिश में बोल देंगे। और अगला जो क्वेश्चन था वो इस तरीके से दिया हुआ था, निम्नलिखित में से कौन सा बाल विकास के सिद्धांतों के संबंध में असत्य है? फिर से नेगेटिव स्टेटमेंट का है, तो आप बहुत ही ध्यान से ऑप्शंस को चूज़ करें। ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर आप देख ही पा रहे होंगे। टिक कर लीजिए आप अपना आंसर, और जो इसका ठीक आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा विकास विशिष्टता से सामान्यता की ओर बढ़ता है, यानी कि इसका बी नंबर का ऑप्शन जो था वो गलत दिया हुआ था, असत्य बताना था क्योंकि इसमें, तो जिसने भी बी ऑप्शन जो है वो सिलेक्ट किया होगा उनका आंसर जो हो जाएगा वो ठीक हो जाएगा दोस्तों। और जो हमारा अगला क्वेश्चन है और आखिरी क्वेश्चन भी, आमतौर पर बच्चे ब्लैंक दिया हुआ था, लिंग स्टीरियोटाइप बनाते हैं, तो ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर आप देख ही पा रहे होंगे। ध्यान से आप अपने ऑप्शन वीडियो पॉज करके जो है वो पढ़ सकते हैं, और फटाफट मैं इसका आंसर जो है वो आपको बता ही दे रहा हूँ। और जो इसका ठीक आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा विपरीत लिंग के नकारात्मक गुणों पर ध्यान केंद्रित कर, यानी कि इसका जो था वो सेकंड नंबर का ऑप्शन ठीक हो जाएगा दोस्तों। और इसी के साथ क्या होता है, हमारे पेडागोजी के तीस क्वेश्चन जो हैं वो ख़त्म हो जाते हैं। और ये जो पेपर था वो वर्ग दो का पेपर था, हमने एनालिसिस किया हुआ है। और इसके कुछ लेवल के बारे में भी जाना हमने कि किस तरीके से लेवल जो होता है वो पी बी रखती है अपने क्वेश्चंस में। तो वर्ग तीन के कैंडिडेट्स के लिए ये एक बहुत ही अच्छी तरीके से हिंट हो जाएगी कि उनको किस तरीके से प्रिपरेशन करना है अपने आने वाले वर्ग तीन के एग्ज़ाम की, जो कि होना है दिसंबर से जनवरी के बीच में। आपने जो अपना कीमती समय दिया है वो दिया है ImpClasses को, तो बने रहें ImpClasses के साथ और मिलते हैं अपने अगले पेपर एनालिसिस के साथ।